नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूके ट्रिपल SC GUIDE में। मेरा नाम है आशीष रौतेला और आज मैं इस वीडियो में आपके साथ कंटिन्यू करने जा रहा हूँ उत्तराखंड ताल जो सीरीज़ है उसकी तीसरी क्लास। इससे पहले हम दो क्लास कर चुके हैं जिसमें हमने टिहरी ज़िले और उत्तरकाशी के ज़िले को कवर कर दिया है। तो आज जो तीसरी क्लास है उसमें हम कवर करेंगे नैनीताल ज़िला। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाए इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं या फिर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे और चैनल के बगल में जो ये बेल आइकन होता है इसको भी प्रेस कर दे, जिससे कि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों इसके अलावा अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम या फिर Instagram पे जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे टेलीग्राम तथा Instagram हैंडलर है, तो आप लोग यहाँ जाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है, कि आपको वीडियो कैसी लगी है या आप किस किस और टॉपिक्स पे वीडियो चाहते हैं, तो कमेंट में आप वो सब हमको बता सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो है नैनीताल ज़िले के ताल। तो दोस्तों नैनीताल ज़िले के जो ताल हैं उनको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है। मुझे पूरा यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको नैनीताल ज़िले के जितने भी ताल हैं ना वो आसानी से आपको याद हो जाएंगे। जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठे रहोगे और अगर ताल टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आ गया ना तो आपके दिमाग में एकदम से ये जो स्टोरीज मैं बता रहा हूँ ना, जो भी मैंने अभी तक स्टोरी बताई है, जो आज बता रहा हूँ या जो आगे बताऊंगा, वो सारी की सारी आपके दिमाग में घूमने लग जाएगी और आप उस क्वेश्चन को ईजिली सही कर लोगे। चलो दोस्तों स्टोरी शुरू करते हैं। स्टोरी ये है कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे और उनसे भगवान राम, लक्ष्मण तथा सीता की पूजा की। तभी वहाँ नौ गरुड़ आए जिन्हें नल दमयंती ने हलवा खिलाया। जो ये नल दमयंती है ना, ये हरीश की वाइफ है, ठीक है। फिर सरिया से खुरपा बनाने लगी। कौन? नल दमयंती। तो अब इसको हम पढ़ते हैं, इसमें है क्या। तो मैंने बोला कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे, ठीक है। तो हमको सात सूखे कमल एक साथ नहीं पढ़ना है, तो सात अलग है, सूखे अलग है, कमल अलग है, हमको तोड़ तोड़ के करना है। तो सात सूखे कमल खरीदे और उनसे भगवान राम, लक्ष्मण तथा माता सीता की पूजा की। तभी क्या होता है, तभी वहाँ नौ गरुड़ आए। देखो मैं नौ अलग पढ़ रहा हूँ और गरुड़ अलग पढ़ रहा हूँ, ठीक है। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये एक साथ नहीं है। और वैसे भी अगर आपको ध्यान ना भी आए ना, आगे जब हम इसको एक्सप्लेन करेंगे ना तो आप वहाँ पे क्लियर समझ जाओगे। तो तभी वहाँ नौ गरुड़ आए जिन्हें नल दमयंती ने, ठीक है, जिन्हें नल दमयंती ने हलवा खिलाया।
और फिर सरिया से खुरपा बनाने लगी। तो दोस्तों ये ट्रिक है। तो अभी हम आगे इसको एक्सप्लेन करते हैं कि ये जो स्टोरी है इसमें ताल कहाँ है। तो दोस्तों सबसे पहले है नैनीताल। तो नैनीताल को कई बार नैनी झील भी बोलते हैं, ठीक है। तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं होगी मुझे कि नैनीताल झील या नैनीताल कहाँ है। तो नैनीताल कहाँ है, वो नैनीताल ज़िले में ही है, ठीक है। तो ये तो आप हमेशा सही कर दोगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो नैनी झील भी आप कभी नहीं भूलोगे क्योंकि आगे नैनी आ रहा है, तो वो भी आप सही कर दोगे। तो हमें यहाँ पे याद क्या रखना है, पेपर में ये नहीं आएगा कि नैनीताल झील या नैनीताल ताल किस ज़िले में है, ऐसा नहीं आएगा। वो इसके बारे में कुछ और चीज़ें पूछ सकता है आयोग। तो देखो सबसे पहली बात है, जो नैनीताल जो ताल है या जो नैनी झील है, इसको त्रिऋषि सरोवर बोला जाता है। और ये UKSSSC का 2021 में कोई पेपर हुआ था, आ, या तो वीडियो का पेपर था वो, या फिर कनिष्ठ सहायक का होगा, दोनों में से एक पेपर था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। तो उसमें ये क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन सी झील को त्रिऋषि सरोवर कहा जाता है। तो त्रिऋषि सरोवर किसको बोलते हैं, ये बोलते हैं नैनीताल को। और ये किसमें कहा गया है, ये इसको त्रिऋषि सरोवर कहा गया है, वो कहा गया है स्कंद पुराण में। तो अगली बार क्या हो सकता है कि प्रश्न इस तरीके से आ जा आ सकता है कि नैनीताल को त्रिऋषि सरोवर किस पुराण में कहा गया है, तो हमारा आंसर हो जाएगा स्कंद पुराण। उसके बाद दूसरा पॉइंट जो है नैनीताल के बारे में, नैनीताल मतलब नैनीताल झील के बारे में बात कर रहा हूँ मैं। ये जो नैनीताल है या नैना झील है ना, ये सात पहाड़ियों से घिरा हुआ ताल है, ठीक है, सात पहाड़ियों से। और इनमें जो सबसे ऊंची है ना वो कौन सी है, उसको या तो नैना पीक बोलो या फिर आप चाइना पीक। तो इसके दो नाम है, इसको नैना पीक भी बोलते हैं और चाइना पीक भी। अच्छा, जो ये नैनीताल है ना, जो नैनी झील है, मतलब इसका आकार किसकी तरह है, तो इसका आकार है नाशपाती के आकार का। तो आ सकता है प्रश्न कि नैनीताल जो झील है आकार किस फल की तरह है, तो ये हो जाएगा नाशपाती। अब इसके बाद आ जाएगा हरीश। तो हरीश से क्या याद करेंगे हम, हरीश से हो जाएगा हरीश ताल। तो मैंने क्या बोला था, मैंने कहा था कि नैनीताल में हरीश ने, ठीक है, तो हरीश से हो जाएगा हरीश ताल। फिर उसके बाद है भीम, तो भीम से क्या हो जाएगा, भीम से हो जाएगा भीमताल। स्टोरी में क्या बोला था कि नैनीताल में हरीश ने भीम से, ठीक है, तो भीम आ गया तो भीम से भीमताल हो जाएगा। भीमताल के बारे में दो इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इसका जो आकार है वो क्या है, वो त्रिभुजाकार है। तो भीमताल जो ताल है इसका आकार है त्रिभुजाकार। और ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको स्टार मार्क कर रहा हूँ मैं, ठीक है, ये कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल है, ठीक है। कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल कौन है, वो है भीमताल। अगर गढ़वाल का आ जाएगा तो सहस्त्र ताल हो जाएगा सबसे बड़ा ताल, और अगर कुमाऊं का आएगा तो ये हो जाएगा भीमताल। देखो इसको कैसे याद करना है, भीम मतलब आप पता है ना आपको, जो पांडव थे पांच, उनमें भीम कितना बड़ा था, वो का मतलब हष्ट पुष्ट था, लंबाई चौड़ाई भी बहुत ज़्यादा थी, तो वो सबसे बड़ा था पांडवों में। तो भीम यहाँ पे ध्यान रखना, तो भीम बहुत बड़ा था इसलिए सबसे बड़ा ताल हो जाएगा भीमताल। इस तरीके से भी आप याद कर सकते हो।
इसके बाद आता है सात ताल। तो स्टोरी में क्या बोला था? स्टोरी में मैंने बोला था कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे। तो मैंने कहा था कि सात सूखे कमल, इनको अलग अलग पढ़ना है। तो सात से क्या हो जाएगा? सात से हो जाएगा सात ताल, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, उत्तरकाशी वाली जो वीडियो थी उसमें मैं इस चीज़ को कवर करना भूल गया था। तो ये सात ताल है ना, ये कहाँ है? ये उत्तरकाशी में भी है। तो ध्यान रखना कि सात ताल नैनीताल में भी है और सात ताल उत्तरकाशी में भी है, लेकिन जो ज़्यादा फेमस ताल है ना सात ताल, वो नैनीताल में है। अगर ऑप्शन उत्तरकाशी और नैनीताल दोनों होंगे ना तो सबसे पहली बात है आपको बोनस मार्क्स मिल जाएंगे उसके, क्योंकि वो क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना कि सात ताल एक नैनीताल में है और एक उत्तरकाशी में है, तो ज़्यादा फेमस का है वो नैनीताल वाला है। अच्छा, जो उत्तरकाशी में जो सात ताल है ना, वो मतलब क्या है कि वहाँ पे छोटे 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 सात ताल हैं, तो इन्हीं को मिलके सात ताल बोलते हैं उसको, ठीक है। इन्हीं को कंबाइन करके सात ताल बोला जाता है उत्तरकाशी में। अच्छा, जो नैनीताल में सात ताल है, ये क्या है? ये पांच कोनों वाला ताल है। ध्यान रखो, आ तो रहा है सात, ठीक है, लेकिन है पांच कोनों वाला। तो सात ताल ऑप्शन में अगर सात कोनों वाला आ जाएगा ना तो उसको सही नहीं करना है, ठीक है, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि सात ताल क्या है, ये पांच कोनों वाला ताल है, इस चीज़ को ध्यान रखना। फिर दूसरा है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, तो कुमाऊं का सबसे रमणीक ताल, रमणीक बोलते हैं सबसे जो दिखने में बहुत अच्छा होता है, तो सबसे सुंदर ताल बोलो या फिर सबसे रमणीक ताल बोलो, ये कौन सा है? ये हो जाएगा हमारा सात ताल, ठीक है। तो कुमाऊं का सबसे रमणीक ताल कौन हो जाएगा? सात ताल हो जाएगा। तो सात ताल के बारे में जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि ये जो सात ताल है ये बांज के जंगलों के बीच स्थित है, ठीक है। तो प्रश्न आएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा ताल बांज के जंगलों के बीच स्थित है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, सात ताल। उसके अलावा चौथा जो पॉइंट है वो है कि जो ये सात ताल है इसकी तुलना इंग्लैंड के वेस्टमोरलैंड, ठीक है, इंग्लैंड के किसके, वेस्टमोरलैंड से इस सात ताल की तुलना की गई है। प्रश्न आएगा कि इंग्लैंड के वेस्टमोरलैंड से किस ताल की तुलना की गई है, तो हमारा आंसर हो जाएगा सात ताल। फिर मैंने उसके बाद क्या बताया था वीडियो में, आपको याद होगा, मैंने कहा था कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे। तो सात क्या खरीदे थे? सूखे। तो सूखे से याद क्या करना है हमें? सूखे से याद करना है सूखा ताल, ठीक है, मिल रहा है ना, सूखा सूखे से मिल रहा है ना, तो सूखे से हम याद करेंगे सूखा ताल। और ये सूखा ताल जो है ये नैनीताल में है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपको एक ध्यान रखना है कि एक है सुखताल, ठीक है, तो एक है सूखा ताल और एक है सुखताल, तो मिलते जुलते नाम है, तो दोनों में कंफ्यूजन होगा। तो जो सुखताल है वो कहाँ है? वो चमोली में है। तो आगे जब हम चमोली जिले के तालों को कवर करेंगे तो उसमें मैं इस चीज़ को रिपीट कर दूंगा फिर से, लेकिन मैं यहाँ पे बता भी रहा हूँ क्योंकि क्या होता है कि कई बार ना चीज़ों को एक साथ हम पढ़ेंगे ना, जो कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं तो वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाती है फिर उसके बाद।
तो अगर सूखा ताल आएगा तो सूखा ताल कहाँ है? नैनीताल में। लेकिन अगर सुख ताल आएगा तो ये कहाँ है? ये चमोली में है। तो नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे। तो कमल से क्या हो जाएगा? कमल से हो जाएगा कमल ताल। तो कमल ताल भी कहाँ हो जाएगा? नैनीताल ज़िले में। उसके बाद मैंने क्या बोला था? उसके बाद मैंने बोला था कि फिर उसके बाद उसने क्या किया? राम, लक्ष्मण तथा सीता की पूजा की। तो राम से क्या हो जाएगा? रामताल। और लक्ष्मण से क्या हो जाएगा? लक्ष्मण ताल तथा सीता से क्या हो जाएगा? सीता ताल। तो देखो राम, लक्ष्मण, सीता जो ये ताल है ना, ये क्या है? ये वहीं पे है, नैनीताल में ही है। अब उसके बाद मैंने क्या बोला था? फिर से एक बार स्टोरी को रिपीट करते हैं कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे, जिससे उसने राम, लक्ष्मण तथा सीता की पूजा की। फिर उसके बाद मैंने बोला था कि तभी वहाँ नौ गरुड़ पहुँचे, तभी वहाँ नौ गरुड़ पहुँचे, नौ गरुड़ आ गए। तो नौ से क्या याद करना है हमें? तो नौ से याद करना है नौ कुछिया ताल। तो देखो नौ कुछिया के आगे नौ लिखा हुआ है ना, नौ, यहाँ पे भी नौ है, तो नौ मतलब ये नाइन वाला नौ है, ठीक है। तो नौ में भी देखो नौ कुछिया के आगे नौ लिखा हुआ है, तो नौ से क्या याद करना है हमें? नौ से हम याद करेंगे क्या? नौ कुछिया ताल। तो नौ कुछिया ताल कहाँ है? ये हो जाएगा नैनीताल में। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ताल है, क्यों? क्योंकि कुमाऊं का सबसे गहरा ताल है ये। तो जो नौ कुछिया ताल है ना, वो कुमाऊं का सबसे गहरा ताल है, ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद जो ये नौकुचिया ताल है ना, तो जो इसका जो महत्व है ना, वो हर की पौड़ी, मतलब हर की पौड़ी या हर की पौड़ी कहाँ है? ये हरिद्वार में है। हर की पौड़ी तथा जो पुष्कर तीर्थ है ना, उसके समान महत्व वाला ताल है कौन? नौकुचिया ताल। अगर प्रश्न आएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा ताल हर की पौड़ी तथा पुष्कर तीर्थ की तरह महत्व वाला है, तो हमारा आंसर हो जाएगा नौकुचिया ताल। तो अगला है गरुड़। तो गरुड़ से क्या करेंगे याद? गरुड़ से याद करेंगे गरुड़ ताल। तो गरुड़ स्टोरी में कैसा आ रहा था वो देखो रिपीट करते हैं कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे, जिस जिनसे उसने राम, लक्ष्मण तथा सीता की पूजा की। तभी क्या होता है, तभी वहाँ नौ गरुड़ आए। तो नौ गरुड़, तो गरुड़ से क्या हो जाएगा? गरुड़ ताल, बस। अच्छा, यहाँ पे नोट करके मैंने लिखा हुआ है, एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि अगर वो गरुड़ ताल पूछेगा तो गरुड़ ताल कहाँ हो जाएगा? ये हो जाएगा नैनीताल में, क्योंकि नौ गरुड़ कहाँ आए थे? नैनीताल में आए थे ना, नैनीताल वाली स्टोरी में, ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर गरुड़ शिला आएगा ना, तो गरुड़ शिला कहाँ है? गरुड़ शिला है चमोली में। और ये ना UKSSSC के एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। 2021 में सचिवालय सुरक्षा कर्मी का एग्जाम हुआ था, तो उसमें ये पूछा था कि गरुड़ शिला कहाँ स्थित है, तो ये है चमोली में। लेकिन अगर गरुड़ प्रपात आएगा ना, तो ये कहाँ है? ये पिथौरागढ़ में। तो ध्यान रखो, अगर गरुड़ ताल आएगा तो ये नैनीताल हो जाएगा, अगर गरुड़ शिला आएगी तो ये चमोली ज़िले में हो जाएगी, और अगर गरुड़ प्रपात आएगा ना तो ये पिथौरागढ़ में हो जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना, गरुड़ ताल नैनीताल हो जाएगा, गरुड़ शिला चमोली हो जाएगी और गरुड़ प्रपात पिथौरागढ़ हो जाएगा।
तो जब वहाँ नौ गरुड़ आए थे तो मैंने क्या बोला कि तभी वहाँ नौ गरुड़ आए जिन्हें नल दमयंती ने, ठीक है। तो नल दमयंती से क्या याद रखना है? नल दमयंती से याद रखेंगे हम नल दमयंती ताल, ठीक है। तो नल दमयंती ताल कहाँ है? ये नैनीताल में हो जाएगा। तो जिन्हें नल दमयंती ने क्या किया था? हलवा खिलाया था। तो हलवा से क्या याद रखेंगे? हलवा से याद रखेंगे मलुआ ताल। अच्छा, ये मालुआ नहीं है, ये मलुआ है, ठीक है, ये इसको हटा देना आप, ये मलुआ ताल है। तो हलवा मलुआ मिलता जुलता है ना, तो मलुआ ताल कहाँ स्थित है? ये नैनीताल में है। तो जिसे तभी वहाँ नौ गरुड़ आए जिन्हें नल दमयंती ने हलवा खिलाया और उसके बाद वो सरिया से खुरपा बनाने लगी। तो सरिया से क्या याद रखेंगे? सरिया से याद रखेंगे हम सड़िया ताल, ठीक है। फिर से ये सड़िया हो गया तो यहाँ पे ये सौ है, ठीक है, साड़िया ताल नहीं है ये, ये क्या है? ये सड़िया ताल है, ठीक है, सड़िया है, ये है, ये सड़िया ताल है वो, ठीक है। तो ये साड़ी नहीं है तो आप लोग इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है। अच्छा, तो फिर सरिया से खुरपा बनाया, तो खुरपा से क्या हो जाएगा? खुरपा से हो जाएगा खुरपा ताल, ठीक है। तो दोस्तों एक बार रिपीट करते हैं फिर। चलो, तो मैंने क्या बोला था? मैंने बोला था ट्रिक में कि नैनीताल में हरीश ने भीम से सात सूखे कमल खरीदे और उनसे भगवान राम, लक्ष्मण तथा सीता की पूजा की। तभी वहाँ नौ गरुड़ आए जिन्हें नल दमयंती ने क्या किया? हलवा खिलाया और फिर सरिया से खुरपा बनाने लगी, ठीक है। तो मैंने क्या बोला था? हरीश से क्या याद रखेंगे हम? हरीश से हो जाएगा हरीश ताल। भीम से क्या याद रखेंगे? भीम से भीम ताल। सात से हो जाएगा सात ताल। सूखे से क्या हो जाएगा? सूखा ताल। कमल से क्या हो जाएगा? कमल ताल। राम से क्या हो जाएगा? राम ताल। लक्ष्मण से लक्ष्मण ताल और सीता से सीता ताल। तो तभी वहाँ मैंने कहा कि नौ गरुड़ आए, तो नौ से क्या हो जाएगा? नौ से हो जाएगा नौ कुछिया ताल। और गरुड़ से क्या हो जाएगा? गरुड़ से गरुड़ ताल, जिन्हें नल दमयंती ने हलवा खिलाया। तो नल दमयंती से क्या हो जाएगा? नल दमयंती ताल। और हलवा से क्या हो जाएगा? तो हलवा से मैंने बोला था मलुआ ताल, ठीक है, हलवा मलुआ मिलता जुलता है ना, तो हलवा से याद करेंगे हम मलुआ ताल। और फिर सरिया से खुरपा बनाने लगी कौन? नल दमयंती। तो फिर सरिया, सरिया से क्या याद रखेंगे हम? ये जो सरिया है तो सरिया से हम याद रखेंगे सड़िया ताल, ठीक है, सरिया से याद रखेंगे हम सड़िया ताल। और खुरपा से क्या याद रखेंगे हम? खुरपा से खुरपा ताल। तो दोस्तों ये आज की वीडियो थी, इसमें हमने नैनीताल जिले के जितने भी ताल हैं उन सबको कवर कर दिया है और उनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे अलग अलग जो ताल से रिलेटेड हैं उनको भी पूरा कवर कर दिया है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आपके जो भी सजेशन है, आपको वीडियोस कैसी लगी है या फिर वीडियो में अगर कुछ सुधार की ज़रूरत है तो वो सब आप जो अपने सजेशन है ना वो कमेंट में दे सकते हैं। और इसके अलावा जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दे। Thank you so much for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।